We are going to class 8 chapter 15 mensuration exercise 15.2 question number 9. Calculate the area enclosed by the given shape. <clears throat> हमें इस डायग्राम का एरिया फाइंड करना है, ठीक है। All measure are in centimetre. तो जो 5 2 4 3 एंड 7 दिए हैं सभी क्या है, सेंटीमीटर पे हैं। किसमें है, सेंटीमीटर में। और हमने लास्ट फर्स्ट वीडियो से ही आपको बता के रखा है कि कोई भी डायग्राम हो, अगर आप उसके अंदर के पार्ट्स को डिफाइन कर मतलब फाइंड करते हैं तो वो क्या कहलाता है, एरिया। और अगर आप बाउंड्री में वर्क करते हैं तो पेरीमीटर। क्लियर, यानी बाउंड्री को कैलकुलेट करते हैं तो पेरीमीटर। और एरिया का सिर्फ एक ही फार्मूला होता है, उसके अकॉर्डिंग बनता है कि अगर आपके पास इक्वल साइड्स हैं, कोई भी इक्वल साइड्स, अगर दो इक्वल साइड्स हैं और साइड वाले इक्वल साइड है, उसका आप उसमें इंटू कर दीजिए, आपको एरिया फाइंड हो जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा आपका ये डायग्राम तो कुछ फेस नहीं कर रहा, तो कुछ बनाते हैं इसको। तो चलिए कुछ इसमें एडिशनल करते हैं। मान लीजिए ये लाइन कुछ नीचे ड्रा हुई, हम आगे की ओर कर लेते हैं, ठीक है। और ये वाली लाइन देखिए, दो ही तो हैं जो हाफ हैं, एक ये आई हुई है जो हाफ हुई है, ठीक है, और एक ये आई हुई है जो हाफ है, ये। अब यहाँ पे अगर कोई लाइन होती तो हम इसे भी पैक करते, लेकिन नहीं है। तो चलिए इतने में ही देखते हैं, शायद कुछ ना कुछ मिल ही जाए। तो अगर हम चलिए नाम शो कर लेते हैं, A B C D and E and F and G, ये तो हो गया। अब हमें एरिया फाइंड करना सभी का जो अंदर दिखे। तो चलिए पहले देखते हैं A B C and D. तो ए बी सी डी हमें किस फॉर्म पे दिखाई देते हैं, ट्रेपेजियम। देखिए ध्यान से, ये एक शॉर्ट है और ये इधर लॉन्ग है, ये आपके नॉन पैरेलल हो गए। यानी कैसे दिख रहा है यहाँ पे अगर हम समझे तो ऐसे दिख रहा है। तो ये क्या कहलाता है, ट्रेपेजियम। और ट्रेपेजियम का फार्मूला क्या होता है, तो हम सबसे पहले लिखेंगे area of trapezium, area of trapezium किसमें वर्क कर रहे हैं, A B C D, A B C and D. तो फार्मूला क्या होता है, sum of parallel side, parallel side into height.
and one upon two, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए one upon two sum of parallel side, तो one upon two sum of side parallel side, तो पैरेलल हमें ये दिख रहा है, ध्यान से देखिएगा डी सी और ए बी, लेकिन ए बी की वैल्यू तो है नहीं, ये तो सेवन पूरे का था, ठीक है, सेवन जो था वो कंप्लीट का है सेवन, ठीक है, यहाँ तक का। तो ए से बी तक का क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए ये, ये टू है तो ये भी टू होगा, ये फाइव है तो ये भी फाइव होगा, राइट। तो ये हो गया आपका रेक्टेंगल। चलिए और प्लस पॉइंट हो गया, ठीक है, रेक्टेंगल तो सभी जानते हैं। तो ये टू है और ये आपका सेवन है, तो ये कितना हो जाएगा फाइव, भाई फाइव टू सेवन होगा ना, सेवन से टू को माइनस कर दीजिए, फाइव हो गया, क्लियर। अब सम ऑफ पैरेलल साइड, तो पैरेलल हमें ए बी और D C, A B plus D C, ये हो गया। अब हाइट चाहिए भाई, तो हाइट इसे तो ना बोलेंगे हाइट, है ना, ट्रेपेजियम में हाइट के लिए हम एकदम स्ट्रेट करते हैं जो 90 डिग्री होता है, तो क्या 90 डिग्री कहीं दिया है, ये दिया है, तो ये 90 होगा तो श्योर है कि ये भी 90 होगा, क्योंकि लाइन तो पर एकदम स्ट्रेट ही होती है। तो ये हुआ आपका हाइट। अब हाइट क्या कहलाएगा, ए से डी तक, लेकिन बीच में ये पॉइंट है, तो A plus A F plus F D, तो यहाँ ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं A F plus F D, right. अब चलिए वैल्यू रखते हैं, ए बी, ए बी का five, D C three into A F five और F D four, five plus four. चलिए सॉल्व करते हैं, five plus eight, so eight into five plus four nine, two four जा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, और हम क्या फाइंड कर रहे हैं, एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर, ये याद रखिएगा, ठीक है। अभी ये कंप्लीट डायग्राम नहीं हुआ है, अभी साइड में आपको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा है क्या। देखिए ये तो हम निकाल लिए, अब ये, ये सिर्फ सेप हुआ, तो G A E F rectangle, so area of rectangle नाम ज़रूर लिखिएगा ए एफ ई जी, तो लेंथ इनटू ब्रिथ, तो लेंथ क्या है टू, ब्रिथ मान लेते हैं फाइव, कोई दिक्कत नहीं, आप कुछ भी लेट कर लीजिए, कोई ये आप इसे लेंथ करिए ब्रिथ करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पे क्या आ गया टेन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमें फाइंड करना है फिगर का, क्योंकि कैलकुलेट करना है जो डायग्राम है ना, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं total area, total area of diagram.
तो ट्रेपेजियम की कितना है? थर्टी सिक्स और रेक्टेंगल टेन, तो हो गया आपका फोर्टी सिक्स और किसमें है? सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका आंसर हुआ। Now nine to seven number, seven first to second, nine to second. चलिए पहले ये एन का हम एरिया फाइंड करना है तो वन बाई वन करते हैं। एक ये बॉक्स है, एक ये बॉक्स है, एक ये बॉक्स है। अब यह एक कंप्लीट, जब तक बॉक्स कंप्लीट ना हो हम उसका एरिया फाइंड नहीं कर सकते। तो हम एक काम करते हैं, इसे कंस्ट्रक्ट करके पैक कर देते हैं, ठीक है। और नाम पहले शो कर लेते हैं, A B C D E F, यहाँ पे कर लेते हैं जी और ये एच, ठीक है। ये हमने नाम कंस्ट्रक्ट कर लिया। अब ये ज्वाइन कर लिए, ये इसको भी ज्वाइन कर लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे टच है। अब ये टू है तो श्योर है कि ये भी टू होगा, ये तो क्लियर है, नो डाउट। ये टोटल लेंथ अगर नाइन है और यहाँ तक आपका हाफ तक सेवन है तो श्योर है कि ये टू ही होगा, होगा ना। Seven to nine, seven plus अगर हम ऐड कर दें तो नाइन हो जाएगा। भाई ये नाइन है तो ये भी नाइन होगा। चलिए इससे मतलब हुआ कि ये रेक्टेंगल, ये तो और इजी हो गया हमारे लिए। अब ये जो आपका ये बॉक्स है सेकंड, ये मान लीजिए फर्स्ट है और ये आपका सेकंड, तो सेकंड कैसे दिख रहा है? पैरेललोग्राम। क्यों? क्योंकि टेढ़ा है, ऐसे दिख रहा है, ऐसे ये थोड़ा सा ऐसे है और ये भी ऐसे है। अगर वो राइट होता तो रेक्टेंगल फॉर्म पे दिखता है, देखिए, ठीक है। तो ये आपका पैरेललोग्राम हुआ, <clears throat> लेकिन इसका भी लेंथ निकालना पड़ेगा तो ही तो फाइंड होगा। चलिए वो तो ठीक है, ये टू है तो ये भी आपका टू है। अब ये नाइन है तो ऐसा नहीं कि इस साइड का नाइन जो आप ये नाइन बनाया है तो इधर का जो लाइन है वो इधर की लाइन से इक्वल ना हो। अब हमारे एक्सपेरिमेंट करें तो अलग है कि आप ऐसे घुमा दें तो ज़्यादा लेंथ हो, नो, ये नाइन है तो ये भी नाइन होगा, ठीक है। ये सेवन है तो ये टू। चलिए क्लियर हो गया। अब स्टार्ट करते हैं वन बाई वन। <clears throat> तो सबसे पहले चलते हैं rectangle. So area of rectangle A B C D, A B C D, तो लेंथ इंटू ब्रिथ, तो लेंथ आपका टू और ब्रिथ आपका नाइन, ये तो क्लियर है। ये टू इसलिए फाइंड किया क्योंकि पैरेललोग्राम के लिए हो, तो लेंथ इंटू ब्रिथ, तो two into nine, eighteen centimetre square, ये आपका फर्स्ट आ गया आंसर। चलिए पैरेललोग्राम को बाद में करते हैं, पहले ये भी रेक्टेंगल को लेते हैं क्योंकि ये, ये भी सेम ही है, तो इसको भी लिख लेते हैं area of rectangle कौन सा है? E F G H, G H, तो ये सेम ही आएगा क्योंकि ये टू बाई नाइन है, तो two into nine eighteen centimetre. अब यहाँ पे देखते हैं, ये आपका पैरेललोग्राम है। सो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, पहले नाम लिख लेते हैं बी, अब यहाँ तो नाम ही नहीं दिए तो एच आई और इसे हम जे कर लेते हैं, B I H J, B I H J. So area of parallelogram क्या होता है? बेस इंटू हाइट, फार्मूला वही है, बस लेंथ इंटू ब्रेथ की जगह हम बेस इंटू हाइट। भाई इसको अगर हम ये अलग कर दिए हैं तो ध्यान से देखिएगा, बेस में आपको टू दिख रहा है तो चलिए टू कर देते हैं। अब यहाँ हाइट, अरे ये तो बहुत सस्पेंस हो गया, तो गौर से देखिए, आप नर, डर, नर्वस होने की जरूरत नहीं है, हम इसको अलग करते हैं आज थोड़ा सा, ठीक है। ये मान लीजिए एन है, अब एन के किस फेस से आपने किया, ये फेस से, ठीक, अगर हम देखें, और इससे आपने ज्वाइन कर दिया तो ये तो एन है, लेकिन यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे ब्लैंक है। अगर हाइट, क्योंकि हमको हाइट फाइंड करना है, तो यहाँ से देखिए अगर हम यहाँ से पॉइंट लें तो इतना डाउन साइड है कि नहीं है, है ना डाउन साइड, कितना डाउन साइड है, टू। अब इधर से भी देखिए ये यहाँ से अप है, भाई हाइट तो ऐसे ही निकलेगी जनरली, क्यों? क्योंकि भाई आप ऊपर से देखेंगे तो यहाँ टू सेंटीमीटर डाउन है और नीचे से देखेंगे तो टू सेंटीमीटर अप, तो टोटल लेंथ कितना है, नाइन। तो वो नाइन में से अगर हम दो बार टू को माइनस कर दें तो हमें हाइट मिल जाएगी, तो नाइन माइनस टू सेवन और सेवन माइनस टू फाइव, तो फाइव हो जाएगी हाइट, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका फाइव, तो फाइव टू जा टेन सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर। मतलब टोटल क्या है नाइन, नाइन से यहाँ ब्लैंक है तो टू माइनस कर दीजिए हाइट के लिए तो सेवन, और यहाँ भी दो ब्लैंक है तो टू माइनस कर दीजिए तो आपका फाइव हो गया, तो टेन हो गया। अब total area of N, total area of, चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हैं एन। अब टोटल क्या है, पहला eighteen plus second eighteen plus ten, तो eighteen eighteen thirty six ten forty six centimetre square, ये आंसर हुआ। Now question number ten, from the joint sketch calculate length A D. देखिए इस डायग्राम में हमें ए डी फाइंड करना है, चलिए ठीक है, ये नाइन्टी डिग्री है तो पाइथागोरस तो श्योर है।
ठीक है, तो चलिए वन बाय वन करते हैं। फर्स्ट हम फाइंड करते हैं लेंथ, तो किसमें, ए डी। तो ए डी किससे ज्वाइंट है, ये ट्रायंगल से। तो चलिए वन बाय वन हम इसे सॉल्व करते हैं विथ डायग्राम के साथ। ये सॉल्यूशन हुआ फर्स्ट। तो ये ट्रायंगल को आप अलग कर लीजिए, छोटू सा ट्रायंगल यहाँ पे लिख लीजिए ए बी एंड डी। यहाँ पे 90 है, है। हमने आपको लास्ट वीडियो पे क्या बताया था कि 90 डिग्री के फ्रंट पे ही आपका हाइपोटेनस होता है और इसके फ्रंट पे परपेंडिकुलर होता है, और यहाँ क्या होता है, बेस। क्लियर। और हमेशा याद रखिएगा 90 के सामने ही आपका हाइपोटेनस। कोई अगर डायग्राम ऐसे बना दे, बोले इसमें हाइपोटेनस क्या है, बोलिएगा इसमें कोई हाइपोटेनस नहीं है, because this triangle has not 90 right angle. ठीक है, तो ये राइट एंगल ही नहीं है तो हाइपोटेनस नहीं बनेगा। तो सबसे पहले हम करेंगे in triangle A D B, वैसे हमें डी ए बी लिखना था, angle A equal to 90 degree. चलिए फ्रॉम पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस एक ग्रीक फिलोसफर थे, पाइथागोरस थ्योरम, उन्होंने क्या थ्योरी दी थी कि जो लॉन्गर साइड्स होते हैं राइट ट्रायंगल में, वो अदर टू साइड्स को ऐड करने पे इक्वल होते हैं। ये उनकी थ्योरी थी कि अगर दो, दो साइड्स को ऐड कर दी जाए लॉन्गर साइड्स के अलावा तो इक्वल होते हैं। तो चलिए देखते हैं डी बी क्या है, 41 स्क्वायर, ए डी फाइंड करना है, प्लस ए बी 40 स्क्वायर। चलिए 41 16 81, ए डी स्क्वायर प्लस 14 का तो 4 का करिए, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन जीरो का डबल जीरो कर दीजिए। क्लियर, 1600 को ट्रांसफ़र कर दीजिए, तो ये हो गया minus sixteen hundred A D square. So A D equal to sixteen hundred minus sixteen eighty one. यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, स्क्वायर जब ट्रांसफ़र होता है तो रूट बनता है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है, ये आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो 81 का स्क्वायर रूट क्या हो गया, 9 सेंटीमीटर। चलिए फर्स्ट आंसर आ गया आपका। नाउ सेकंड, और याद रखिएगा आपका फर्स्ट अगर आपने इसे सॉल्व नहीं किया तो सेकंड थर्ड नहीं होगा, वही हम बताने वाले थे फर्स्ट में, लेकिन रुक गए थे। कैसे, area of trapezium one upon two sum of parallel side into height. Height कहाँ पाते हैं, नहीं पाएंगे, हाइट तो भाई यही है। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम पे चलते हैं, ठीक है, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम।
Formula one upon two sum of parallel side into height. तो one upon two sum of parallel side, तो यहाँ पे देख सकते हैं पैरेलल तो ये हुआ डी सी और A B, forty plus fifteen, forty plus fifteen into nine कितना हो जाएगा fifty five into nine. Clear? So two four जा एट, वन रिमाइंडर, टू फाइव जा, तो फिफ्टी फाइव में फोर, फोर पॉइंट फाइव के इंटू करेंगे तो two hundred forty seven point five centimetre square. Now third number, the area of triangle B C and D, B C D. देखिए टोटल एरिया हमने अभी फाइंड किया ट्रेपेजियम, भाई टोटल एरिया है ना, मान लीजिए ये, ये मेरा प्लॉट या आपका प्लॉट है, ये किसी व्यक्ति का प्लॉट है, ठीक है, मतलब उन्होंने एक जब परचेस किया लैंड को और इतने हिस्से में उन्होंने घर बना लिया। अब मान लीजिए ये वाला जो घर है वो 240 मीटर स्क्वायर है टोटल, घर बन गया मान लीजिए, अ, 140 में, तो ये कितना रिमाइंड हुआ? तो आप क्या बोलेंगे सर इससे इसको माइनस कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा, यानी कितना आ गया 100 मीटर स्क्वायर। तो ये कॉमन सेंस वाली बात है कि हम इससे इसको माइनस कर देते हैं, लेकिन <coughs> ऐसा नहीं है कि हम माइनस ही करें। देखिए टोटल में से अगर ये वाला पार्ट जो ए डी बी है हम निकाल, सबसे फर्स्ट वही निकालें हैं, ये देखिए इसको माइनस कर दें आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आप नहीं करना चाहते, आप चाहते हैं कि इसका हम एरिया फाइंड करना चाहते हैं, तो ये ट्रायंगल को थोड़ा गौर से देखिए, 41, 15, अब श्योर है कि ये डिफरेंट होगा या कुछ भी हो सकता है, ठीक है। हमें ये साइड्स पहले फाइंड करना पड़ेगा। फाइंड करने के बाद आप इसमें जैसे इसमें 90 डिग्री के लिए पाइथागोरस जो स-, बस बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं मैथ के, ठीक है, मैथमेटिशियन साइंटिस्ट, जैसे इन्होंने अपनी थ्योरी दी राइट एंगल के लिए, वैसे स्केलेन ट्रायंगल के लिए हेरोन्स ने अपना एक फार्मूला दिया है। याद रखिएगा, आपको शायद फ्यूचर में मिलेगा भी, ये बात याद रखिएगा। हेरोन्स सिर्फ स्केलेन ट्रायंगल के लिए ही फार्मूला बनाया है। अभी तो हम यहाँ पे प्रोवाइड नहीं कर सकते, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा, आपको ये मतलब करना पड़ेगा just next years. Okay, so area आप यहाँ पे ट्रायंगल बी सी डी के लिए हम क्या करेंगे, trapezium, area of trapezium Area of trapezium minus area of triangle. Area of triangle कौन सा, ए डी बी, जो हमने पहले फाइंड किया। ट्रेपेजियम क्या है, 247.5 माइनस यहाँ पे 9 आया है, <clears throat> 9 सेंटीमीटर, ठीक है। ओ सॉरी, ये तो रॉन्ग हो गया। कैसे, हमने तो सिर्फ इसका लेंथ फाइंड किया ना, एरिया थोड़ी फाइंड किया है। तो यहाँ पे हम इसे कर देते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसके बाद आप कर लीजिएगा, जस्ट इसके बाद कर लीजिएगा, क्योंकि हमने ए डी बी का तो एरिया ही फाइंड नहीं किया। तो area of triangle A D B, तो ट्रायंगल 90 डिग्री है, तो फार्मूला क्या हो जाता है, one upon two base into height. ये बात याद रखिएगा, है ना। वन अपान टू बेस क्या है आपका 40, और हाइट अभी हमने फाइंड किया 9 सेंटीमीटर, तो 9 यहाँ कर लीजिए, तो टू ट्वेंटी जा और टू नाइन जा eighty, one hundred eighty centimetre square. ये आपका आ गया एरिया, क्योंकि हमने इसे तो फाइंड ही नहीं किया था। माइनस सेंटीमीटर को थोड़ी करेंगे, एरिया को करेंगे ना। तो 180 को यहाँ पे माइनस कर देते हैं, 180, ठीक है। तो माइनस करने पे कितना आ जाएगा, 67.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका आंसर हुआ। Now question number 11, diagram the adjacent frame. अरे ये फ्रेम, अरे फोटो वाला होता है ना जो घर में आप या गिफ्ट करते हैं, ऐसे रहता है, इसमें एक फ़ोटो लगा देते हैं और इस साइड में ऐसे बाउंड्री रहती है कुछ ऐसे ही, राइट। ये वही डायग्राम है जनरली ऐसे, और यहाँ पे पिक्चर्स फोटो रहते हैं और स्टैंड में ऐसे रख देते हैं, ये वही है। तो यहाँ पे एग्जैक्ट हमें करना क्या है, यहाँ पे एडजेसेंट आउटर डायमेंशन दिया, आउटर बाहर का, तो आउट यहाँ पे हम सॉल्व में लिखेंगे length of outer frame, outer frame dimension मतलब होता है लेंथ इंटू ब्रेथ की बात है 28, तो लेंथ हम कर देते हैं 28, ठीक है, बाई 32। तो <clears throat> लेंथ यहाँ पे 28 सेंटीमीटर एंड ब्रेथ यहाँ पे out length of outer 28 by length into breadth, breadth of outer frame. तो ब्रेथ कितना हो जाएगा 32 सेंटीमीटर। चलिए ठीक है, बाहर की देखते हैं, बाहर एक बॉक्स बना हुआ है ना, ये 32 है, ये 28 है, पहले इसे देख लेते हैं। <clears throat> अब देखिए इनका अगर एरिया फाइंड करना होता तो बहुत इजी है, लेकिन ये फ्रेम यहाँ पे देखिए ना, हर जगह ट्रेपेजियम बना हुआ है चारों साइड, ये थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है। और इसकी अगर ट्रेपेजियम नहीं करना है तो इसकी विड्थ फाइंड कर लेते हैं, तो हमें ट्रेपेजियम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो चलिए वही वर्क करते हैं। सो विथ ऑफ फ्रेम। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ 32 क्या है, ब्रिथ, ठीक है, सॉरी विथ ऑफ फ्रेम, हाँ 32 क्या है, ब्रिथ है। अब यहाँ पे 32 ब्रिथ है, यहाँ पे जनरली सामने क्या है, 24। अगर 32 से 24 को माइनस कर दें तो यहाँ पे आ जाएगी ना। मान लीजिए आपके पास कोई एक बॉक्स है, ठीक है, इतना सपोज ये उसकी विथ है, मान लीजिए शूज़ आपने परचेस किया और इतना मोटा है थोड़ा सा वो जिसमें शूज़ रखा हुआ है, या कुछ भी ले लीजिए एग्जाम्पल पे, कोई भी कार्टून ले लीजिए, जैसे आपके यहाँ फ्रीज आया, तो बताइए इसका लेंथ आप कहाँ से लेंगे। लेंथ अगर आप अंदर से लेंगे तो इतना आएगा लेंथ, अगर बाहर से लेंगे तो यहाँ से आएगा लेंथ। और हम बोल दें कि अगर मोटाई, इसकी जो विथ है, मोटाई है, उसको ना माना जाए तो, तो आप क्या करेंगे, इस, इसके कार्टून से इसको काट के फेंक देंगे, एकदम इसको क्या कर देंगे, थिनी कर देंगे, एकदम पतला कर देंगे। तो मतलब आपने क्या किया, माइनस करके फेंक दिए ना दोनों साइड से, ठीक है, या कट कर दिए इसकी मोटाई कारण। तो वही तो हम भी कर रहे हैं ना भाई, यहाँ से यहाँ तक का फ्रेम है तो माइनस कर देते हैं। तो चलिए माइनस कर देते हैं, तो thirty two minus twenty eight. भाई ये दोनों साइड है, एक साइड नहीं, यहाँ भी है तो यहाँ भी तो है, दोनों साइड से माइनस करना है। तो दो हैं तो दो बार ना करने के बजाय आप इसमें टू का डिवाइड कर दीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्लियर? तो thirty two minus twenty four, twenty four, ये ट्वेंटी फोर है तो कितना आ जाएगा, एट। तो eight upon two means four centimetre, याद रखिएगा। अब इसकी विथ आपकी क्या हो गई, फोर सेंटीमीटर। और विथ जो ये विथ है, यही विथ इसकी क्या कहलाएगी, हाइट कहलाएगी, ठीक है। So area of one by one, क्योंकि ईच पोर्शन फाइंड करना है, तो पहले हम चलते हैं लेंथ पे। तो area of each portion length के अकॉर्डिंग चलते हैं, ऑफ लेंथ साइड, ठीक है। सो वन अपान टू, अब देखिए ये सभी क्या है, ट्रेपेजियम, और ट्रेपेजियम का फार्मूला क्या होता है, sum of parallel side into height. Clear? तो one upon two sum of parallel sides, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी फोर, यहीं पे देखिए एक साइड लेंगे तो उतनी ही बात है, फोर साइड्स हैं, ट्वेंटी फोर और क्या है थर्टी टू, तो twenty four plus thirty two, क्योंकि यहाँ ईच पोर्शंस को बोला कि हर एक पोर्शंस क्या क्या होगा। चलिए, तो ईच पोर्शन, अगर सभी पोर्शंस की बात यहाँ पे बोल दी जाए कि ऑल पोर्शंस को फाइंड करिए, तो वन टू थ्री फोर, तो फोर का इंटू कर देते हैं, कहाँ पे, यहाँ पे, तो हमें एरिया फाइंड हो जाता है। और हाइट अभी हमने फाइंड किया, विथ ही हाइट है, तो one upon two fifty six into four, two two ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन रिमाइंडर, टू फाइव ज़ा टेन, वन इलेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका आंसर हुआ। क्लियर? तो ये किसका आंसर हुआ? लेंथ साइड, जो आउटर साइड था। ठीक है, अब हम बात करते हैं इन साइड की। So area of each portion, portion of breadth side, ठीक है, तो one upon two formula same रहेगा, sum of parallel side into height. तो one upon two sum of parallel sides आपका। चलिए अंदर देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी, ठीक है, ये आपका ब्रिथ जो हम अभी जिसके अकॉर्डिंग कर रहे हैं ये ब्रिथ है और ये आपका लेंथ हो गया। ठीक है, तो ट्वेंटी और यहाँ पे क्या ट्वेंटी एट। देखिए ये वाला जो हिस्सा है, फर्स्ट जो हमने एरिया फाइंड किया ये, ये आपका ये वाला हुआ। ठीक है, अब जो कर रहे हैं ये, क्योंकि ये वाला ट्रेपेजियम अलग अलग है ना दोनों, ट्वेंटी और ट्वेंटी एट का है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी एट, क्योंकि दो अलग अलग फॉर्म पे थे ना, और हाइट तो आपका सेम ही रहेगा four. So one upon two forty eight into four, two two ज़ा फोर, फोर्टी एट टू ज़ा नाइन्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए ईच पोर्शंस को हमको बताना है, तो हम यहाँ पे पहले लिखेंगे area of each portion, each portion are. अब ध्यान से देखिएगा इधर क्या आया, अभी हमने जो फाइंड किया 96, तो ये भी 96 होगा, राइट। फर्स्ट नंबर 112, अगर ये 112 आया तो ये भी 112, तो दो आंसर हुए ना। तो यहाँ पे आपका एरिया ऑफ ईच पोर्शंस क्या हो जाएगा 112 सेंटीमीटर स्क्वायर, एक 96 कर लीजिए क्योंकि दोनों ऐसे घुमा हुआ ना फ्रेम, फर्स्ट ये फिर ये, ये थोड़ी कि यहाँ से फिर डायरेक्ट यहाँ आ गया होगा, नो। तो आप पहले 112 बताएंगे इस साइड का, फिर 96 ये, फिर इस साइड 112 सेंटीमीटर, तो फिर इस साइड 96 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका आंसर हुआ। नाउ क्वेश्चन नंबर 12, ये क्वेश्चन दिख जरूर रहा है आपको थोड़ा सा टफ, लेकिन इससे इजी कोई भी क्वेश्चन नहीं हो सकता मेरे से, हमारे साइड से। ध्यान से देखिए कैसे। Top surface a raised platform is the shape of rectangular octagon as the figure. Find the area of octagon, octagonal surface. तो हमको टोटल का एरिया फाइंड करना है, तो ठीक है ना भाई। <clears throat> ध्यान से देखिएगा, ये आपको एक ट्रपेजियम फॉर्म पे दिख रहा है, ए बी सी डी, जहाँ पे भी लिख लें कोई दिक्कत नहीं है, दिख रहा है। तो ये जनरली आप बताइए कि अगर एक लाइन से ऑक्टागन तो सभी देखिए साइड्स यहाँ पे एक है तो यहाँ भी एक है, एक बीच में सेंटर है, यहाँ भी देखिए एक सिंगल, यहाँ भी है, यहाँ भी एक सेंटर, तो मतलब अगर हम ये लाइन ड्रा करें तो सभी इक्वल बन सकते हैं, बिल्कुल बन सकते हैं। तो जब ये यहाँ से ड्रा किया गया तो यहाँ से भी तो ड्रा कर सकते हैं ना हम, क्यों नहीं कर सकते। तो ये बॉक्स हो जाएगा आपका रेक्टेंगल, बन गया ना रेक्टेंगल। तो ये 15 है तो ये भी 15 हो, राइट। अब ये आपकी हाइट 6 है तो इसमें भी हम हाइट 6 कर सकते हैं, भाई यहाँ भी हाइट 6 होगी, होगी ना, क्यों? क्योंकि जितना यहाँ पे डिस्टेंस होगा उतना यहाँ पे भी होगा। ऐसा हो सकता है कि ना हो, ये दोनों सेम ही होंगे, क्लियर। क्योंकि अगर ये 6 है तो इसकी भी हाइट 6 होगी। ऐसा थोड़ी है कि हम, हम लोग जैसे बना लेते हैं वो ठीक है ऐसे ऐसे करके, अब बोलें कि यार इक्वल नहीं दिख रहा है, अब बोलें कि ये इक्वल नहीं दिख रहा है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ये इक्वल ही है, है ना। हम लोग बनाए तो इक्वल नहीं हो सकता, लेकिन अगर हम उसे मेज़र करके करें तो श्योर है कि इक्वल होगा। तो ये 6 है तो ये भी 6 होगा, अब यहाँ 8 है तो ये भी 8 होगा। तो फिर बचा क्या, हमने तो सॉल्व कर लिया पूरा। कैसे? फर्स्ट में हमें क्या दिख रहा है, ट्रेपेजियम। सेकंड में तो क्या दिख रहा है, रेक्टेंगल। थर्ड में क्या दिख रहा है, ट्रेपेजियम। और भाई एक ट्रेपेजियम करेंगे तो उसी का आंसर सेम ये आएगा। अब बचा ये 15 8 जा आंसर। चलिए सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट हम चलते हैं area of trapezium, area of trapezium A B C D, A B C D. चलिए formula one upon two sum of parallel side into height, और सब कुछ तो हमें अवेलेबल है ही। तो one upon two sum of क्या है पैरेलल साइड, भाई ये पैरेलल हुआ इसके, तो 15 और ये। अब आप सोचे होंगे कि यहाँ पे क्या होगा, भाई ये 8 है तो ये भी 8 है, मतलब सभी साइड्स कितने लेंथ के हैं, 8 के हैं। तो ये भी 8 है, ये भी 8 है, ये भी 8 है, ये भी 8 है और ये भी 8 है। तो सम ऑफ पैरेलल साइड तो 15 प्लस 8 और हाइट तो आपके सामने है 6, तो इसे हमने सॉल्व 2 3 जा कर लीजिए, 15 3 23, fifty, fifteen plus eight twenty three into three, three three जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। ये मीटर है, सॉरी मीटर पे है तो मीटर स्क्वायर, राइट। अब ये एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हुआ तो इसके साथ में इसको भी लिख लेते हैं बी सी, यहाँ पे हम लिख लेते हैं एफ जी एच और ये टी कर लेते हैं, कुछ भी आप नाम शो कर सकते हैं। So area of trapezium, down side का भी लिख लीजिए, F H T G, F H T G. आप चाहें तो इसे फिर से ऐसे ही सॉल्व कर लीजिए एकदम सेम, क्योंकि सभी की लेंथ देखिए 15 8 हाइट वही है, तो आप चाहें तो यहाँ पे डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। यहाँ पे कैसे, यहाँ सिमिलरली ज़रूर लिख लीजिएगा, ठीक है। और अगर आपको रीज़न है तो because trapezium F H T G equal to trapezium A B C D, भाई दोनों इक्वल है। नाउ अब रेक्टेंगल पे चलते हैं, तो रेक्टेंगल देखिए यहाँ पे B C G F, rectangle B C G F equal to length into breadth, ठीक है। Now area, area of rectangle, तो लेंथ इंटू ब्रेथ 15 इंटू 8, तो 15 8 जा 120 centimetre square. So total area of octagon, total area of octagonal surface. So first 69 plus 69 plus 120. So total 9 9 18, 6 12 2 14 1 15, 1 remainder 1 and 2 centimeter square. ये आपका आंसर।